नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. बंगाल का मुख्यमंत्री बनने का सपना देख रहे बाबुल सुप्रियो की राजनीति को ममता बनर्जी ने ऐसा काटा है कि उन्हें मैदान छोड़कर भागना पड़ा है। सोच रहे थे कि आसनसोल में बीजेपी के इतने कमल खिला देंगे कि बंगाल में ममता का कोई नाम लेवा नहीं बचेगा, लेकिन खुद टालीगंज से विधायकी का चुनाव हार गए और बहुत बुरी तरह से हारे। पचास हजार से ज्यादा वोट से विधायकी का चुनाव। और विधायकी क्या गई, मोदी जी ने मंत्रिमंडल से दूध की मक्खी की तरह निकाल के फेंक दिया। लेकिन बाबुल को मंत्री रहने की ऐसी लत लग गई थी कि लगा अवसाद में न चले जाएं कहीं। गोया जब मंत्री ही नहीं रहे तो नेतागिरी करके क्या करेंगे। और श्रावण कृष्ण पक्ष की आठवीं तारीख संवत दो हज़ार अठहत्तर की एक मुबारक घड़ी में उन्होंने राजनीति के भवसागर से मुक्ति का ऐलान कर दिया। और बंगाल की उदास रुत ने सत्तर के दशक का एक गाना छेड़ दिया। इंदिवर ने बोल लिखे थे, कल्याण जी आनंद ने धुन बनाई थी और लता मंगेशकर ने अपनी आवाज से सजाया था। ओ बाबुल प्यारे रोए पायल की छमछम, उस इसके सांसों की सरगम, निस्तिन तुम्हें पुकारे मन। सियासत के कारोबार के अखबार अपनी हेडलाइनों में वाचाल हो उठे। लिखा, पूर्व केंद्रीय मंत्री और पश्चिम बंगाल की आसनसोल सीट से दूसरी बार बीजेपी सांसद बाबुल सुप्रियो ने राजनीति से संन्यास लिया। इसके लिए उन्होंने सोशल मीडिया पर एक लंबा पोस्ट लिखा। और पोस्ट क्या है, एक कसक है एकदम दिल से निकली हुई, दिल का खिलौना का है टूट गया। और क्या लिखा है इसको मैं अपने तरीके से बताऊं, इससे अच्छा है आप उनके तरीके से समझ लीजिए, उन्हीं के शब्दों में। चोललाम यानी अब चलता हूं, अलविदा। मैंने सब कुछ सुना, पिता, मां, पत्नी, बेटी, एक दो प्यारे दोस्त, सबकी राय के बाद ऐसा महसूस हुआ कि मुझे अब राजनीति से संन्यास लेना चाहिए। हाँ, लेकिन यह भी साफ कर दूं कि मैं किसी और पार्टी में नहीं जा रहा हूं। हैशटैग टीएमसी, कांग्रेस, सीपीआईएम, कहीं नहीं। मुझे किसी दूसरी पार्टी के नेताओं ने फोन भी नहीं किया है। मैं कहीं नहीं जा रहा हूं। मैं एक टीम प्लेयर हूं, हमेशा एक टीम का साथ दिया है। मोहन बागान मतलब बंगाल की फुटबॉल टीम मोहन बागान। और राजनीति में सिर्फ भाजपा पश्चिम बंगाल की है। बस कुछ देर रुके, कुछ मन में रखा, कुछ तोड़ा, कहीं अपने काम में तुम्हें खुश किया, कहीं निराश किया। आप आकलन नहीं करेंगे। मन में आने वाले तमाम सवालों के जवाब देने के बाद कहता हूं, अपनी तरह कहता हूं, अब चलता हूं। हाय, यदि आप सामाजिक कार्य करना चाहते हैं तो आप इसे राजनीति में आए बिना भी कर सकते हैं। पिछले कुछ दिनों में मैंने बार-बार सोचा और राजनीति छोड़ने का मन बनाया। मैं अपने सरकारी घर एक महीने में छोड़ दूंगा, सांसद पद से भी इस्तीफा दे दूंगा। इसके बाद बाबुल सुप्रियो ने जो लिखा है वो उन्हें लिखना ही था। भाजपा का हर नेता इसे महसूस करता है बहुत गहराई से। आज आप अज्ञातवास में फेंक दिए गए रविशंकर प्रसाद से भी पूछ लीजिए कि अमित शाह किसको सबसे ज्यादा प्यार करते हैं, तो वो झट से कहेंगे मुझसे ज्यादा तो किसी को नहीं करते। खैर, जो बाबुल सुप्रियो ने लिखा है उसको सुनिए। पिछले कुछ दिनों में मैं अमित शाह और जेपी नड्डा जी के पास गया और उन्हें बताया कि मैं क्या महसूस कर रहा हूं। मैं उनका प्यार कभी नहीं भूल सकता, उफ, और इसलिए उनके पास नहीं जा सकता। मेरी हिम्मत नहीं उनके पास जाकर यह कहूं। मैंने काफी पहले ही फैसला कर लिया था, तो अब उनके पास जाऊंगा तो लगेगा कि मैं मोल भाव कर रहा हूं, और जब यह ठीक नहीं है तो मैं नहीं चाहता उन्हें गलत संकेत मिले। मैं प्रार्थना करूंगा कि वो मुझे गलत ना समझे। क्यों समझेंगे? लेकिन मुझे एक सवाल का जवाब देना है क्योंकि यह प्रासंगिक है। सवाल यह है कि मैंने राजनीति क्यों छोड़ी? क्या इसका मंत्रालय छोड़ने से कोई लेना देना है? हाँ है, वहां कुछ होना चाहिए। मैं घबराना नहीं चाहता, इसलिए जैसे इस प्रश्न का उत्तर दूंगा यह ठीक होगा। इससे मुझे भी शांति मिलेगी। तो शांति किसको नहीं चाहिए? आदमी शांति के लिए ही तो सब कर रहा है। लेकिन बाबुल सुप्रियो जब वोट के लिए मारकाट मचाए हुए थे तब उनको नहीं लगा कि शांति चाहिए, लगा चुनाव लड़के शांति मिलेगी, सांसद बन के शांति मिलेगी। 2014 में बन गए, फिर लगा एक बार सांसद बनने में शांति नहीं है, शांति तो दोबारा सांसद बनने में, 2019 में भी बन गए। फिर लगा ना, सांसद तो इतने सारे हैं, असल शांति मंत्री बनने में है, वो भी बन गए। इसके बाद किसी बाबा ने बाबुल सुप्रियो को समझा दिया कि हे तात, तुम सीएम मटेरियल हो। अमित शाह, जेपी नड्डा ने भी आशीर्वाद दे दिया। लेकिन जब ममता बनर्जी ने खेला किया तो बाबुल सुप्रियो की शांति में दरार पड़ गई। आसनसोल की जनता ने, बंगाल की जनता ने ऐसा खदेड़ा कि उनके बीच जाने में भी शर्माने लगे। लेकिन बाबुल सुप्रियो तब भी इतने अशांत नहीं हुए थे। उनके जीवन में असल शांति तब भंग हुई जब मात्र दो साल में मोदी जी ने मंत्रिमंडल से पत्ता काट दिया। बाबुल सुप्रियो ने बिलखते हुए लिखा, 2014 और 2019 में बहुत बड़ा अंतर है। तब भाजपा के टिकट से मैं अकेला था आलूवालिया जी के सम्मान में। दार्जिलिंग सीट में जीजेएम भाजपा की सहयोगी थी, लेकिन आज भाजपा बंगाल में मुख्य विपक्षी दल है।
आज पार्टी में कई नए युवा तुर्क नेता हैं और साथ ही कई वरिष्ठ नेता भी हैं। कहने की जरूरत नहीं है कि उनकी अगुवाई वाली टीम यहां से काफी आगे जाएगी। मुझे यह कहने में कोई संकोच नहीं है कि आज पार्टी में किसी व्यक्ति का होना कोई बड़ी बात नहीं, और मेरा दृढ़ विश्वास है कि इसे स्वीकार करना ही सही निर्णय होगा। इसके बाद बाबुल सुप्रियो कुछ खुल गए, कुछ क्या ठीक ठाक खुल गए। उन्होंने लिखा, क्या लिखा सुनिएगा। एक और बात, बंगाल चुनाव से पहले ही कुछ मुद्दों पर राज्य नेतृत्व के साथ मतभेद थे। कुछ मुद्दे सार्वजनिक रूप से सामने आ रहे थे। कहीं ना कहीं मैं इसके लिए जिम्मेदार हूं। मैंने एक फेसबुक पोस्ट पोस्ट की थी जो पार्टी अनुशासन की श्रेणी में आती है। अन्य नेता भी जिम्मेदार हैं। हालांकि मैं ये नहीं जानना चाहता कि आज कौन जिम्मेदार है, लेकिन असहमति और झगड़े से पार्टी के वरिष्ठ नेता आहत हो रहे हैं। ये समझने के लिए रॉकेट साइंस के ज्ञान की जरूरत नहीं है कि यह किसी भी तरह से पार्टी कार्यकर्ताओं के मनोबल को तोड़ता है। इस समय यह पूरी तरह से अप्रत्याशित है। इसलिए आसनसोल की जनता को अनंत आभार और प्यार देकर दूर जा रहा हूं। मुझे विश्वास नहीं होता कि मैं कहीं गया था, मैं मैं के साथ था, इसलिए मैं कहीं जा रहा हूं आज ऐसा नहीं कहूंगा। कई नए मंत्रियों को अभी तक सरकारी आवास नहीं मिला है, इसलिए मैं एक महीने में अपना घर छोड़ दूंगा, जितनी जल्दी हो सके, शायद उसके पहले भी। मैंने वही किया जब मैंने उन्नीस सौ बानवे में स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक में अपनी नौकरी छोड़ दी और मुंबई भाग गया। मैंने आज भी वही किया है। तो फिर चलता हूं। हाँ, कुछ बातें बाकी हैं, शायद किसी दिन बात होगी। आपको याद ही होगा कि बंगाल में सरकार बनाते बनाते जब बीजेपी को एहसास हुआ कि दीदी ने उसके देवताओं की आभा मंडल को धो पोंछ कर रख दिया है, तो बाबुल सुप्रियो ने बंगाल के जनादेश की तौहीन करते हुए ममता बनर्जी को एक क्रूर महिला करार दिया था। उन्होंने फेसबुक पर लिखा था, मैं ममता बनर्जी को बधाई नहीं दूंगा, ना ही कहूंगा कि मैं लोगों के फैसले का सम्मान करता हूं। मेरा मानना है कि बंगाल के लोगों ने एक ऐतिहासिक गलती की है कि उन्होंने बीजेपी को इस भ्रष्टाचार, अयोग्य, बेईमान सरकार के खिलाफ काम करने का मौका नहीं दिया और एक क्रूर महिला को सत्ता में वापस लाए। लेकिन चार महीने में ही बाबुल सुप्रियो को भ्रम हुआ कि जिस खेल में जीत के लिए वो मरे जा रहे थे वो तो बस एक माया है और अब इस माया से मुक्ति चाहिए उनको। तो क्या बाबुल सुप्रियो अब दिल्ली का सरकारी बंगला छोड़कर हिमालय की ओर निकलने वाले हैं? पता नहीं, लेकिन बंगाल की जनता मोक्ष के बारे में जरूर जानना चाहेगी। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। अपने दोस्तों, परिचितों, रिश्तेदारों, समूहों में व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर पर हमारे वीडियो लिंक्स को शेयर कीजिए, साझा कीजिए। नमस्कार।